Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Second grade की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों के लिए आज का वीडियो इम्पोर्टेंट रहेगा। जिन बच्चों ने कोर्स लिया है उनके लिए भी और जिन्होंने नहीं लिया है उनके लिए भी। लेकिन आपको वीडियो जो है स्टार्टिंग से एंड तक अच्छे से देखना है ताकि कोई भी डाउट ना रहे। तो आप लोग कमेंट करते हैं, कई तरीके के क्वेश्चन पूछते हैं, लेकिन वीडियो जो है वह अधूरा छोड़ने के बाद ही ऐसे क्वेश्चन माइंड में आते हैं। वीडियो आप लोग बहुत अच्छे से देखा करिए जिससे आपको सारी चीजें समझ में आ सकें, ठीक है? क्योंकि चीजें तभी समझ में आती हैं जब हमें उसकी पूरी नॉलेज हो। तो कई बच्चे कमेंट अभी भी कर रहे हैं सर के पास कि हमें पता ही नहीं है कोर्स कैसे लेना है, जबकि मैंने आपको बहुत अच्छे से चीज़ें बता दी थी कि किस तरीके से आप ले सकते हो। चलो कोई बात नहीं, आज दोबारा से मैं इस चीज़ को आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर करूँगी कि कैसे आप ले सकते हो और आपको इसमें क्या-क्या मिल रहा है। तो अभी भी बच्चे डाउट में हैं कि हमें क्या मिलेगा। सबसे पहले तो हर चीज़ आपको नए तरीके से मिलेगी, ठीक है, और जो कि मिल रही है जिन बच्चों ने कोर्स लिया है। कई चीज़ें जो कि अपडेट की जाती हैं, कुछ नए ऐड किए जाते हैं चीज़ें, ठीक है, तब आपको प्रोवाइड करवाई जाती है। और सेकंड बात कि paper वन की मैं आप लोगों को complete तैयारी करवा रही हूँ जो आपके 200 मार्क्स की है, ठीक है। 200 नंबर का आपका paper वन पूछा जाएगा, जो कि सभी को करना जरूरी है, चाहे वह आर्ट्स का स्टूडेंट हो चाहे वह साइंस का स्टूडेंट हो। और कुछ बच्चे जो हैं वह ये कह रहे हैं कि मैम paper वन के साथ paper टू लेकर भी आइए। देखिए अभी जो है वह टाइम की शॉर्टेज है, इस वजह से paper वन जो है वही मैं आप लोगों को complete करवाऊंगी, लेकिन जिन बच्चों ने कोर्स लिया है उनको यहाँ पर डबल फायदा मिल रहा है। और वो कैसे कि paper वन तो आपका चलेगा ही, उसके साथ साथ paper टू में जो मैटर है history और geography से रिलेटेड वो आपको complete यहाँ paper वन में मिलेगा, ठीक है। paper वन वाले स्टूडेंट जिन्होंने कोर्स लिया है उनको paper टू में जो history और geography है उसका पूरा मैटर आपको यहाँ मिलेगा, यानी आपको rbsc की complete जो बुक है आपकी सिक्स से टेन तक की, उसकी पीडीएफ नोट्स बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार की हुई वो आपको paper वन वाले बच्चों को मिलेगा जिन्होंने कोर्स लिया है। तो ये चीज आपको समझ में आई होगी। तो जो बच्चे परेशान हैं कि मैम paper टू की तैयारी कैसे करेंगे, तो आपकी तैयारी paper वन के साथ साथ यहाँ पर भी हो रही है। तो अभी तक मैंने आप लोगों को कोर्स में क्या-क्या करवा दिया है। देखिए सबसे पहले हमने राजस्थान का इतिहास से स्टार्ट किया है, जिसमें मैंने आपको कालीबंगा complete करवा दिया, आहट करवा दिया। आज आपको गणेश्वर और बैराट जो है वह भी करा दिया है और आप लोगों को जो है पीडीएफ भी इसकी मिल जाएगी, ठीक है। तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए, हम बिल्कुल अच्छे तरीके से एक एक पॉइंट को लेकर चल रहे हैं, कोई भी जल्दबाजी नहीं करनी है। नोटिफिकेशन आपका नहीं आया है, जब तक आएगा जब तक हम आधा राजस्थान का इतिहास कर चुके होंगे।
और ये जो आपका geography का पार्ट है, तो इस चीज को भी बहुत अच्छे से समझिए कि हम लोग जो हमारा राजस्थान बुक के क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं, जो कि आप लोगों को पीडीएफ जो है कोर्स वाले बच्चों को मिल रही है, तो ये पूरा जो आपके पॉइंट हैं, लोकेशन, एक्सटेंट, क्लाइमेट, ठीक है, agriculture, population, sex ratio, industry, ये सब कुछ उसमें आने वाला है। ये सब कुछ आप लोग पढ़ लोगे और उसके बाद हैंड रिटन नोट्स जो हैं वह भी मैं आप लोगों को दूँगी। तो एक बार नहीं बल्कि दो दो बार चीजें जो हैं वो आपको मिलेंगी, तो बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। उसके बाद देखिए, गुर्जर प्रतिहार शासक, अजमेर के चौहान शासक, दिल्ली सल्तनत के साथ संबंध, मेवाड़ का, रणथंभौर का, जालौर का, ठीक है। एक एक टॉपिक हम लोग एक दिन में या फिर एक दिन में दो टॉपिक लेकर चलेंगे। जैसे कि अब देखिए मेवाड़ का जो दिल्ली सल्तनत के साथ संबंध है, यह अपने आप में ही बहुत ज्यादा बड़ा है, ठीक है, तो ये एक दिन में ही आपका हो पाएगा। रणथंभौर है, जालौर है, ये आपके एक एक दिन के टॉपिक हैं या एक दिन में ही ये दोनों टॉपिक जो है वो आपके हो जाएँगे। तो कोई टॉपिक जो है वह ज्यादा बड़ा होता है तो उसके लिए देखिए टाइम तो लगता ही है, जल्दबाजी जो है वह घातक सिद्ध होती है, इसीलिए आराम से चलिए। आप लोगों ने कोर्स लिया है, तैयारी आपको बहुत अच्छे से करनी है, एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग है, तो बिल्कुल भी भागने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो history का मैंने आप लोगों को पहले डिस्कस कर लिया था कि यहाँ history यहाँ से लेकर और भाषा और साहित्य तक आपके जो है राजस्थान का इतिहास है, जो कि आपका जल्दी से ही complete करा दिया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए polity जो है, जिसमें आपको पंचायती राज राजस्थान में, ठीक है, और गवर्नर है, चीफ मिनिस्टर है, ये चीजें जो हैं यह आपको rbsc की बुक के साथ-साथ ही करनी होगी और जो कि मेरे हैंड रिटन नोट्स भी आप लोगों को मिलेंगे, ठीक है। तो धीरे-धीरे ही ये चीजें जो है वह मिलती रहेंगी। तो अभी तक तो किसी भी बच्चे की कोई भी परेशानी नहीं आई है जिन्होंने कोर्स लिया है। एक बच्चा जो है उसने यह कहा कि हमें सारे वीडियो जो है वह एक साथ चाहिए। तो देखिए सारे वीडियो जो है वह एक साथ नहीं मिल पाएँगे, उसका रीजन क्या है, सभी वीडियोस जो हैं रिकॉर्डेड हैं पहले के। अब उन वीडियोस को यदि मैं आप लोगों को पहले ही दे दूँ, लेकिन मैंने इस बार कुछ नई चीजें ऐड की हैं, कुछ नया मैटर भी ऐड किया है, वही आपको मिलेगा, क्योंकि मैं नहीं चाहती हूँ कि हर साल जो है वह चीजें बदलती रहती हैं, ठीक है। तो हर चीज आपको मिलनी चाहिए। तो आपका काम है रेगुलर पढ़ाई करना, वीडियोस आपको रेगुलर मिल ही रहे हैं।
उसके बाद देखिए करंट अफेयर के बारे में मैंने आपको बताया था, दो मंथ पहले आपको कराया जाएगा और उसके बाद आपको विश्व और भारत का जो जीके है वह भी मिलेगा। हर चीज जो है उसका टाइम होता है, इतनी फटाफट जो है वह चीजें नहीं करनी चाहिए ताकि चीजें समझ में भी नहीं आएँगी। और फंडामेंटल राइट्स, ड्यूटीज, ठीक है, direct principle of state policy, तो ये चीजें जो हैं वह आपकी rbsc की बुक के द्वारा मैंने आप लोगों को पहले भी करवाई थी, लेकिन चूँकि आप लोगों ने कोर्स लिया है इस वजह से आप लोगों को नए तरीके से ये सारी चीजें प्रोवाइड कराई जाएँगी। उसके बाद एजुकेशनल साइकोलॉजी जो है वह भी आपकी पूरी होगी। लगभग देखिए मान लीजिए कि ढाई महीना जो है वह आपको इस syllabus को करने में लग जाएगा। अब कई बच्चों के ये परेशानी आ रही है कि paper वन जो है हम करेंगे तो paper टू कब करेंगे, तो उसका भी सॉल्यूशन है। देखिए बिल्कुल भी आप लोगों को परेशानी नहीं होगी, आप लोगों ने कोर्स लिया है तो इसका आपको फायदा भी मिलेगा और इतना फायदा जो है वह आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा। तो देखिए ये आपको 200 मार्क्स का क्वेश्चन paper है आपका, जिसमें आपको 80 मार्क्स जो है वह राजस्थान का जीके मिलेगा, जिस पर मैं बहुत ज्यादा फोकस कर रही हूँ, क्योंकि 80 मार्क्स जो है 80 में से 80 जो है नंबर आप लोग ले सकते हो यदि तरीके से पढ़ोगे। और भारत और विश्व का जो भूगोल है इसमें 60 में से 50 नंबर तो आप लोगे ही, है ना। और एजुकेशनल साइकोलॉजी यहाँ पर आप 40 में से 40 भी ले सकते हो। करंट अफेयर है, इसमें आप 18 मार्क्स जो है वह भी ले सकते हो। ओवरऑल अगर बात की जाए तो आपके 180 से 190 के बीच में यहाँ आप ले सकते हो। और जिसने paper वन बहुत अच्छे से कर लिया तो उसका paper टू तो अच्छे से हो ही जाएगा। और यहाँ पर सबसे ज्यादा जो दौड़ है वह paper वन के लिए होती है, जिसके paper वन में बहुत अच्छे मार्क्स आएँगे उसका सिलेक्शन तय है। यहाँ नेगेटिव मार्किंग है तो ये आप लोगों को पता है। तो चलिए ये मैंने आप लोगों से बात कर ली है। अब हम सेकंड paper की बात करेंगे कि paper वन जिन बच्चों ने कोर्स लिया है उनको paper टू में क्या फायदा होगा। अब देखिए ये है paper टू जो कि सोशल साइंस के स्टूडेंट हैं, sst वाले स्टूडेंट हैं। तो देखिए rbsc की जो हम लोगों ने बुक की थी, जो बच्चे नए हैं तो वो भी साथ में सुने। rbsc की जो हम लोगों ने बुक की थी वहाँ हमने history के सभी चीजें पढ़ ली थी, ठीक है, जिसमें आपके देखिए सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक, बुद्ध और जैन, मौर्य गुप्त, भक्ति सूफी, मुगल, ठीक है, शिवाजी और फ्रीडम मूवमेंट, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, कांग्रेस, गांधी जी का क्या रोल था, ठीक है, French revolution, American war of independence, है ना, और रूस की क्रांति, ये सब कुछ हमने पढ़ लिया था। यहाँ पर जो टेंथ और इलेवेंथ ये दो पॉइंट जो है वही हमने नहीं पढ़े हैं। अब जिन्होंने कोर्स लिया है जिन बच्चों ने, उनको यहाँ पर क्या फायदा मिलेगा paper टू में, तो उनको ध्यान से सुनना है कि ये सभी जो है टॉपिक ये आपको rbsc की बुक में मिलते हैं और इसकी जो पीडीएफ है क्वेश्चन आंसर की ये आप लोगों को मिल जाएगी। और आज ही आपको सिक्स क्लास की rbsc की जो बुक है तो complete क्वेश्चन आंसर आप लोगों को पीडीएफ भेज दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ आपका ये पूरा हुआ। तो देखिए कितना फायदा है कि आपने paper वन लिया है और paper टू में आपको यहाँ भी फायदा मिला। अब geography देखिए, ये पूरा complete आपको सर ने करवा दिया है। यहाँ पर जो भी टॉपिक हैं सिक्स से टेन तक में complete हो जाते हैं, ठीक है। सिक्स से टेन तक में ही complete हो जाते हैं, इसके बाहर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। फिर भी आप लोगों को यदि सेकंड paper कहीं और से लेना है तो ले सकते हैं, तो ऐसा मैं बिल्कुल नहीं कहूंगी कि यहाँ आपको मिल रहा है और आप लोगों को कहीं और से नहीं लेना चाहिए। लेकिन जिन बच्चों ने कोर्स लिया है paper वन का, उनको मैं बता रही हूँ कि उनको यहाँ से learn with dritiman में कितना फायदा मिलेगा, क्योंकि मैं भी ये चाहती हूँ कि आपका कम से कम अमाउंट में आपको ज्यादा से ज्यादा फायदा मिल सके, ठीक है। यहाँ पर सारे जो पॉइंट हैं, यहाँ पर वन से लेकर सिक्स तक जितने भी पॉइंट हैं सभी आपको करवाए जा चुके हैं, यूट्यूब पर करवाए जा चुके हैं। पीडीएफ जो फाइल है वो आपको बिल्कुल मिल जाएगी। ऐसा बिल्कुल नहीं किया जाएगा किसी भी बच्चे के साथ कि उनको ना मिल सके। तो मैंने सर से बिल्कुल अच्छे से ही बोल दिया है कि जिन बच्चों ने हमारा कोर्स लिया है उनको paper सेकंड में भी आप सोशल साइंस में, history और geography में पूरा फायदा दें, ठीक है। और जैसे ही हमारा paper वन complete होता है वैसे ही हम paper टू के लिए भी कोर्स लेकर आएंगे। लेकिन learn with dritiman में जो भी स्टूडेंट जुड़ जाता है उसे पता है कि हम लोग खरगोश की चाल नहीं, किसकी चलते हैं, कछुए की चाल चलते हैं और हम रेस को जीत भी लेते हैं। यहाँ पर जिसको जल्दबाजी है तो वो प्लीज कोर्स ना ले, ऐसा मैं अभी भी बोल रही हूँ। और लास्ट ईयर भी मैंने बच्चों को ये चीज बोली थी कि जिनको बहुत ज्यादा जल्दबाजी रहती है वो किसी और कोचिंग में जाकर कोर्स ले सकते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, सबकी अपनी अपनी समझ होती है। मेरा काम था आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर करना कि आप लोगों को जो फायदा है वह किस में है, ठीक है। तो देखिए history और geography जो है वह तो आपको मिलेगी, इसके साथ polity जो है वह भी complete आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगी। पीडीएफ उसी तरीके से मिलेगी जैसी आप लोगों को मिल रही है, बिल्कुल एक एक लाइन में, ताकि आपको प्रिंट निकालने में भी कोई भी परेशानी ना हो। तो मैं आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा सोचती हूँ, मैं सोचती हूँ कि आपका कम अमाउंट में ही इतना ज़्यादा फायदा मिल सके जिससे कि आप लोगों को भी परेशानी ना हो, क्योंकि आप भी अभी बेरोजगार हैं, ठीक है। लेकिन आप सोचिए, आप 2nd grade की तैयारी कर रहे हो, बहुत बड़ा लेवल है, तो आपके ये जितने भी आप लोगों ने इस वक्त परेशानी में रहकर और ये अमाउंट जो है वह डिपॉजिट कराया है, इसका आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। सेकंड paper जो है वह आपका 300 मार्क्स का होता है, जहां पर 180 मार्क्स का जो है वह complete मैं आप लोगों को दे रही हूं जिन्होंने paper वन का कोर्स लिया है। अब आप लोग ही सोचिएगा कि आपका किसमें फायदा है, ठीक। तो देखिए ध्यान से आप लोगों को चीजें लेके चलनी है क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है। और आप लोगों का कोर्स जो है वह complete हो जाएगा, बिल्कुल भी टेंशन ना लें। अब हम बात करेंगे कि बच्चे जो हैं कोर्स ले रहे हैं और जो नहीं ले पा रहे हैं उनके लिए बहुत जरूरी बात है कि कोर्स कैसे लें, क्योंकि अभी भी वह उलझन में है कि हमें तो आता ही नहीं है। अब ध्यान से सुनिए आप कि इस कोर्स को कैसे प्राप्त करें, क्योंकि पहले भी मैंने आपको डिटेल में ये सारी चीजें बताई थी, लेकिन कई बच्चे जो हैं वह अभी भी कंफ्यूजन में हैं कि हम कैसे लें। हम फोन करते हैं तो वहां पर कोई फोन ही नहीं उठाता है। देखिए फोन जो है वह आपको नहीं करना है, क्योंकि इतने सारे बच्चों का कॉल उठाना संभव ही नहीं हो पाता है। तो करना क्या है आपको कि ये जो आपको व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पर, ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आपको हेलो का मैसेज जो है वो टाइप करना है, ठीक है, बोलना नहीं है, टाइप करना है। जैसे ही आप टाइप कर देंगे तो सर आपको क्यूआर कोड भेज देंगे, ठीक है। यहीं से आपको जो है सारी प्रोसेस समझ में आ जाएगी। जैसे ही क्यूआर कोड भेजते हैं तो आपको करना है पेमेंट, और इसकी रिसिप्ट जो है वह इसी नंबर पर वापस भेज देनी है, ठीक है। और पेमेंट जो है जैसे ही कंफर्म हो जाता है 24 घंटे के अंदर ही आपको ईमेल से कनेक्ट कर लिया जाएगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस है, तो इसको आप ध्यान से करिएगा। सबसे पहले इसी व्हाट्सएप नंबर पर हेलो टाइप करना है और क्यूआर कोड जो है जैसे ही आपको मिल जाता है आप लोगों को पेमेंट करके उसकी रिसिप्ट वापस भेजनी है, ठीक है, जिससे पता लग सके कि हाँ वाकई में जो है वह पेमेंट किया गया है। तो मैंने आप लोगों को सारी चीजें अच्छे से बता दी हैं, अब कोई भी कंफ्यूजन जो है वह नहीं रह जाएगा किसी भी बच्चे का। तो चलिए मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.